तो lake bled से सुबह की शुरुआत हो गई है और अच्छा लेक है यार, ये भी काफ़ी ब्यूटीफुल है। कल यहाँ बोटिंग करी थी, देखा ही होगा आपने। और कैंपिंग ग्राउंड में तो यहाँ जगह नहीं मिली, अधिकतर कैंपिंग ग्राउंड पता नहीं क्यों वीकडे पे ही फुल रहते हैं, लेकिन उसके जस्ट बाहर पार्क करके और उसकी फैसिलिटीज़ अलाउ कर दी थी उन्होंने। तो आज का जो प्लान है वो कुछ ऐसा है कि थोड़ा बहुत लेक घूमेंगे सुबह सुबह, स्पेशली वो वाला जो उनका कासल है वहाँ पे जाने का प्लान है। और कुछ 12-1 बजे स्लोवेनिया को अलविदा बोलेंगे और इटली के लिए निकल जाऊँगा मैं। इटली यहाँ से जो मैं जाना चाहता हूँ डोलोमाइट वाला एरिया, वो 3 घंटे ही है। थोड़ा सा पार्ट AUSTRIA क्रॉस करके और फिर इटली एंटर करना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से आज 4-5 बजे तक पहुँच जाएंगे इटली और अगले कुछ दिन डोलोमाइट एरिया में बिताएंगे। अभी तक तो ये प्लान है, प्लान तो चेंज होते रहते हैं, तो देखते हैं आगे क्या होता है। तो ये पाथवे बहुत मस्त है लेके पूरे तरफ वॉक करने के लिए। ये था वो पार्किंग लॉट रात वाला, कैंपिंग ग्राउंड हो रहा, और ये lake bled. तो पहुंच गया हूँ कासल और कासल घूमते हैं। अभी जस्ट खुला ही है कासल, 8 8:30 बजे। ये घूमते हैं, देखते हैं कैसा है। छोटा टाउन है तो ये अच्छा है कि सब आसपास ही है, ज़्यादा दूर कुछ भी नहीं है। मेरे ख्याल से व्यू बहुत मस्त होने वाला है उसका, लेक का। और वो वाले माउंटेन्स बहुत मस्त लग रहे हैं। और जैसे इस माउंटेन्स के पीछे AUSTRIA है। AUSTRIA यहाँ से कितना किलोमीटर होगा, 30-40 किलोमीटर ही है lake bled से। तो AUSTRIA आ रहे हो तो इस पार्ट में तो आ ही सकते हो, if not to the capital. Capital यहाँ से 1 घंटा और दूर है, तो this is a good option to cover along with Austria. इसके हिसाब से तो कुछ 27 पॉइंट है इस कासल में और पूरा वॉक कर सकते हो 360 डिग्री। तो वही करते हैं, वॉक करते हैं कासल। सुबह का मौसम, सुबह का टाइम है तो क्राउड नहीं है बिल्कुल भी और वेदर भी अच्छा है। यहाँ पहुँचते मेरे ख्याल से यहाँ से व्यू अच्छा होगा लेक का। अब जो है कासल में एंट्री ले ली है, ये फर्स्ट पॉइंट है। ऐसे स्टेज चढ़ के इसके ऊपर भी जा, ऐसा लगता है स्लोवेनिया कभी वॉर में नहीं गया। छोटे छोटे कासल्स हैं, वो भी अनटच। वो आइलैंड जो दिख रहा था लेक के बीच में वो मस्त दिखेगा इस ऊपर से।
ये कितना मस्त स्पॉट बनाया है उन्होंने, दो वॉल्स के बीच में है और व्यू ऑफ the lake. और ये मिल गया है आइलैंड का व्यू, यहाँ से मिल गया है अपना आइलैंड जहाँ पे मैं कल था, बोट यहाँ खड़ी करके और फिर आइलैंड का राउंड किया था कल यहाँ। लेकिन ये कासल घूमते घूमते क्या है यार, बारिश चालू हो गई, अब वेदर का पता ही नहीं पड़ता। कल पूरे दिन धूप थी, सुबह क्लियर था, बारिश। कि अब हमेशा रेन कोट छाता लेके थोड़ी घूम सकते हैं, अब जोर से आई बारिश तो गीली होंगे ना, बीमारी पड़ेंगे ना, और क्या है। चलो यहाँ से तो निकलते हैं, इसको बाय बोलते हैं आइलैंड को। लास्ट ईयर जब स्विट्ज़रलैंड में था तब भी ऐसे ही होता था कि एक दिन तो धूप निकल रही है, अगले दिन बारिश हो जाती थी। लेकिन उसका मैंने कुछ तोड़ ऐसा निकाला था कि फिर मैं मैप में देख के ऐसे ट्रेन पकड़ लेता था कहीं की जहाँ पे बारिश नहीं हो रही है आसपास 2 घंटे दूर, और वो दिन वो एक्सप्लोर कर लेता था। जैसे अगर इंटरलॉकन में बारिश हो रही तो मैं जिनीवा निकल गया था, लुगानो निकल गया था। लेकिन यहाँ तो कहाँ जाओ कार उठा के दूर, और 2 घंटे में तो यहाँ कंट्री क्रॉस हो जाती है। तो भरोसा नहीं है बारिश का बिल्कुल भी। जब भी कोई से भी वेदर में आओ, यूरोप में या फॉरेन में, तो सब अपना ठंडा गर्म रेन कोट अम्ब्रेला लेके ही आना, यही मैं सजेस्ट करूँगा।
She is our photo model.
Yeah, <laughs> for sure. 10 euros perfect. <laughs>
We can.
She is very beautiful.
Thank you.
अब रोड पे तो आ गया हूँ लेकिन जा नहीं सकता, बहुत ज़ोर से बारिश हो रही है। यहाँ पे एक बूंद भी नहीं आ रही क्योंकि ऊपर पेड़ ही पेड़ है। उसके आगे अगर जाना है तो बारिश का ही वेट करना पड़ेगा। बिन मौसम बरसात, कार में रखा है अम्ब्रेला, रेनकोट, बैग में कुछ भी नहीं है, लैपटॉप पे बस। यहाँ पे वाईफाई मिल रहा था कहीं पे तो मुझे लगा अपलोड कर दूँ। कल पूरे दिन अपलोड नहीं कर पाया था इस कारण क्योंकि वाईफाई नहीं था। अभी ये आगे कैफ़े एक, वहाँ पे अपलोड करता हूँ वाईफाई। बारिश तो रुक जाए, लेकिन आधा घंटा हो गया है यहाँ पे, बारिश बढ़ती जा रही है और अभी अभी बादल गरज रहे हैं ऊपर। मुझे लगा ऐसे भीगते हुए जाना पड़ेगा क्योंकि अब यहाँ पे भी टपक टपक होने लग गया है, तो अब गीला होना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है, निकलना पड़ेगा। बैग में लकीली ये टॉवल रखा हुआ था कल से बीच पे नहाने के लिए, यही काम आएगा अब टॉवल ही। भागो। टॉवल ने थोड़ा बहुत सर बचा लिया। अब गर्म कॉफ़ी पीने का टाइम है और यहाँ पे शायद वाईफाई भी मिल जाए तो लैपटॉप साथ में ही अपलोड हो जाएगा। मौसम बदल चुका है, अब टाइम है इटली के लिए निकलने का। जल्दी कॉफ़ी पीते हैं, अपलोड करते हैं, फिर निकलते हैं। मौसम तो पागल हो गया भाई ये।
स्पीड स्लो ही है तो अपलोड होने में टाइम लग रहा है। अभी 23 मिनट और है, कुछ 40 मिनट तो हो गए बैठे बैठे। बारिश बढ़ती जा रही है, बादल गरज रहे हैं और ठंड बढ़ती जा रही है। मेरी कार यहाँ से 200 मीटर ही दूर है, लेकिन कैसे जाऊँगा पता नहीं, अभी अपलोड कर रहा हूँ। तो कासल की बात करूँ तो अगर लेक में आ रहे हो तो कासल भी करना चाहिए, अच्छा एक्टिविटी है। कुछ 13 यूरो की एंट्री थी और पूरा एक राउंड कर सकते हो कासल का। व्यू अच्छा था लेक के लिए। और बाकी 3 दिन हो गए मुझे स्लोवेनिया में, तो यहाँ पे क्या क्या करने का है वो मैं कार में पहुँच के बता दूँ। यहाँ आवाज़ बहुत है, बारिश की भी आवाज़ हो रही है, बारिश बढ़ती जा रही है। और मेरा वीडियो ऑलमोस्ट हो गया है तो अब निकलता हूँ, लेकिन बारिश ने हालत ख़राब करी हुई है। पहुँच गया कार मैं किसी तरह भीगते हुए। खैर वीडियो अपलोड हो चुका है और स्लोवेनिया छोड़ने का टाइम है, इटली जाने का टाइम है। अच्छा डिसीजन रहा स्लोवेनिया आने का। मुझे लग रहा था कि AUSTRIA में ही घूमता हूँ, बहुत कुछ है और इधर उधर, लेकिन Slovenia it's a nice nice country, I like it a lot. और मेरे एक्सपीरियंस से मैं बताता हूँ क्या क्या घूमने का है, जितना मैंने 3 दिन में घूम पाया। तो इधर वीडियो साथ में चलेंगे। तो सबसे पहले तो कैपिटल लुब्लियाना, शायद ये नाम है, लुब्लियाना कैपिटल। 2 या 3 दिन वहाँ घूमो आप, बहुत ब्यूटीफुल सिटी है, नाइट लाइफ बहुत अच्छी है, उसका कासल बहुत अच्छा है, ओल्ड टाउन बहुत अच्छा है। उसके बाद <clears throat> 2 lake है फेमस जिसमें जो मैंने कवर किए। तो लेक बोहिनी, वो लेक काफ़ी पीसफुल काम है और आसपास ड्राइव अराउंड के लिए अच्छा है। वाटरफॉल्स है आसपास जो मैं नहीं जा पाया। फिर कैंप साइट जो मैं जहाँ रुका था वो बहुत अच्छी है, मस्त है। अगर कार है तो वहीं पे रुकना, बहुत मस्त है लेक साइड में। फिर lake bled जो कि सबसे फेमस टाउन है स्लोवेनिया का और यूरोप का भी। और lake bled में आप 2 दिन स्पेंड कर सकते हैं। अगेन कासल आ सकते हो, घूम सकते हो। काफ़ी सारे हॉस्टल्स भी हैं यहाँ पे, शैलेज भी हैं और AUSTRIA यहाँ का बॉर्डर यहाँ से आधे घंटे ही दूर है। That is where I am going next. और AUSTRIA क्रॉस करके डोलोमाइट जाने का प्लान है इटली, जो कि अभी मैप के अकॉर्डिंग 3 घंटे बता रहा है। तो अब चलते हैं। बारिश में वैसे भी कुछ नहीं कर सकता था, अगर एक दिन और रुकता तो। ये दिक्कत होती है यूरोप में, अगर बारिश आ जाए तो कुछ एक्सप्लोर नहीं कर सकते आप, बस ड्राइव कर सकते हो, कॉफ़ी पी सकते हो और एक जगह बैठ के व्यू का एंजॉय कर सकते हो। तो अब अच्छा है, चलो I am leaving this place Slovenia. पता नहीं क्यों येलो येलो दिखा रहा है, टाइम थोड़ा बड़ा हुआ है। नॉर्मली कल दिखा 3 घंटे दिखा रहा था उस जगह के, AUSTRIA Dolomites के। तो निकलते हैं, गरम कर लिया है चेयर, चलो निकलते ही ट्रैफिक मिल गया है, पता नहीं क्यों। Lake blades lake से जस्ट निकला ही हूँ, लेकिन ट्रैफिक बता रहा है अभी पूरा स्लो मूविंग है, इसलिए टाइम भी थोड़ा ज़्यादा दिखा रहा है। 3.5 घंटे में पहुँचूंगा ऐसा बता रहा है। बॉर्डर पे ट्रैफिक हो गया तो AUSTRIA का या इटली बॉर्डर, 2 बॉर्डर लगने वाले हैं आज। देखते हैं कहीं चेकिंग वैकिंग तो नहीं है।
हार्डली 10 मिनट हुए होंगे लेक को छोड़े हुए और इनका जो हाईवे वो भी चालू हो गया और मेरे ख्याल से अगले आधे घंटे में AUSTRIA भी आ जाएगा। तो AUSTRIA बॉर्डर से बहुत पास ही है लेक, अगर आना हो तो it's a very good option. बारिश चल ही रही है लेकिन ये कब रुकेगी पता नहीं, इटली में नहीं मिल जाए वहाँ पर Dolomites में। वॉशरूम ब्रेक लिया था एक, उसके बाद हाईवे पे रुकने का काम नहीं है और यहाँ से बस, और यहाँ से AUSTRIA का बॉर्डर हार्डली 5 मिनट ही दूर है और उसके बाद पूरा AUSTRIA 1 घंटा चलेगा, 1-1.5 घंटा, और फिर इटली में एंट्री होएगी। तो देखते हैं AUSTRIA का बॉर्डर सिक्योरिटी कैसा है अभी।
Turn right onto the slip road.
शायद बॉर्डर आ गया AUSTRIA का, इसलिए इतना ट्रैफिक जैम हो रहा है। अगले 1 किलोमीटर तक पूरा लाल है। वही लग रहा है कि कुछ ना कुछ तो चेकिंग है, तो टोल का तो निकाल लिया है, पासपोर्ट भी निकाल लेता हूँ, उसके बाद पता नहीं क्या पूछेंगे, देखते हैं। है क्या मेरा अभी तक समझ में नहीं आ रहा, टोल वोल है क्या इधर? कितना टाइम लग रहा है, आधा घंटा तो हो गया खड़े हुए, पहुँचने का टाइम भी बढ़ गया, 3:30 था फिर 4 हुआ, अब 4:15 हो गया पहुँचने का। तो कोई सिक्योरिटी चेक और ये सब नहीं था, बस ये टनल आ रही थी इसलिए टोल था इसका 7-7.5 यूरो का, उसमें इन्होंने आधा घंटा बिगाड़ दिया टोल के चक्कर में। कि ऑलरेडी पेड किया हुआ है टोल AUSTRIA में भी, स्लोवेनिया में भी, टनल का अलग से क्यों लेते हैं साले। अब जाके बारिश रुकी है, 1 घंटा हुआ है लेक से निकले हुए और AUSTRIA का बॉर्डर भी क्रॉस हो गया था। थोड़ी बहुत चेकिंग थी यूँ बोल सकते हो, लेफ्ट राइट में पुलिस वाले खड़े हुए थे, देख रहे थे गाड़ी के अंदर कौन जा रहा है, कौन कहाँ की गाड़ी है वो, किसी ने रोका नहीं लेकिन किसी को भी। और अभी E66 highway आने वाला है और ई वाले हाईवे जो भी रहते हैं यूरोप में वो रहते हैं इंटर कंट्री कनेक्टेड, तो वो हाईवे मुझे कनेक्ट करेगा AUSTRIA to Italy और वहाँ से मैं इटली में एंटर करूँगा। कुछ 17 किलोमीटर बाद वो हाईवे चालू हो जाएगा। AUSTRIA में एंटर होते ही <clears throat> diesel फिर से बढ़ गया, 1.96 हो गया, 20 सेंट्स बढ़ गया एकदम से एंटर होते ही।
In 400 meters, turn left onto the slip road.
Italy में देखते हैं कितना है। बारिश तो फिर से चालू हो गई है और बिल्ला दिखा है बहुत टाइम बाद, स्लोवेनिया में नहीं था एक भी, यहाँ पर है AUSTRIA में। कुछ खाते हैं, सुबह से कुछ खाया नहीं, भूख लग रही है और एक ब्रेक हो जाएगा, आधा रास्ता आ गया हूँ ऐसा लग रहा है। और पता नहीं क्या मिलेगा इसमें, वेजिटेरियन फिर भी ढूंढते हैं।
मैगी टाइप है, पास्ता है, लेकिन गरम कैसे करें उसको, वो दिक्कत है। कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं दिख रही जो खोल के खा लो। इनका चिकन विकन बहुत है, अपने काम का नहीं है वेजिटेरियन में। कुछ ज़्यादा मिला तो नहीं, सिर्फ ये ब्रेड का टुकड़ा मिला है, बटर क्रोनियन क्या बोलते हैं आप। फ्रेश खाने का मन था, कॉफ़ी पीने का मन था, तो दोनों ही नहीं मिला। और मौसम भी बिगड़ गया AUSTRIA में, बारिश लेके आ गया यहाँ पे भी। खाते हैं थोड़ा सा फिर निकलते हैं इटली में, देखते हैं पास्ता पिज़्ज़ा खाएंगे। सुपर फास्ट हो गई बारिश तो 30 सेकंड में मैं आपको ये एक बात बता रहा था, कल रात को सोचा मैंने ऐसा, मेरे दोस्त से भी बात हुई थी, तो ऐसे मैं प्रमोट करता हूँ कि रोड ट्रिप करना चाहिए और यूरोप में कार चलाओ, यूएस में कार चलाओ, लेकिन you need to be very careful when you drive, क्योंकि एक तो है कि राइट हैंड ड्राइव नहीं है, लेफ्ट हैंड ड्राइव है ये वाली बाहर की अधिकतर, और फिर हर कंट्री के रूल्स अलग होते हैं चलाने के लिए, ड्राइव के लिए, ड्राइविंग सेंस अलग होता है, तो it's not easy to drive कहीं पे भी। ऐसा मैं कभी नहीं बोलूँगा कि ईजी है ड्राइव करना, बहुत ब्यूटीफुल रहता है, लेकिन you need to be very careful. Rented cars रहती है और इंश्योरेंस भी सारा कवर नहीं करता है, तो अगर कुछ हो गया तो बहुत बड़ा नुकसान होता है। कल मेरे फ्रेंड से बात हो रही थी, तो वो उसने बाहर रेंट ली थी कार में, उसका बहुत ख़तरनाक वाला एक्सीडेंट हो गया था 3-4 महीने पहले, तो उसका टोटल डैमेज हुआ था कार का, और he had to pay some 10 lakhs rupees to the rental car company. Police report भी कराई उसने, और पुलिस रिपोर्ट में था भी सही कि उसकी कोई गलती नहीं है, लेकिन उसके बाद भी 10 लाख रुपए देने पड़े। उसका फुल इंश्योरेंस था कार का उसके बाद भी। तो ऐसे करके कुछ एक्सीडेंट होता है तो आपके जान को भी खतरा है, और कुछ जान बचती है तो फिर आपके बटुए को भी खतरा हो जाता है। तो जस्ट मेक श्योर कि ड्राइव सेफ। मैं तो बहुत आराम आराम से चला रहा हूँ कार यहाँ पे, एंजॉय करते हुए व्यू, बारिश और सब, लेकिन जब भी चलाओ कहीं पे भी तो जस्ट बी केयरफुल, पार्क करते हुए और माउंटेन्स के रास्तों में और ये सब। बाकी सब ठीक है, बाकी अगर सही चलता है तभी इंजॉय कर पाओगे, अगर कार को कुछ हो गया तो फिर पूरा ट्रिप बिगड़ सकता है।
एक चीज़ है जो बहुत यूनिक यूरोप की कार्स में देखी है कि इनके में कुछ ऐसा सेंसर रहता है, जो बोर्ड्स लगे होते हैं स्पीड के, वो उस बोर्ड्स में से रीड करके और यहाँ पे अपडेट कर देता है स्पीड। तो वो हमेशा एक्यूरेट रहता है कि जितनी स्पीड इसमें बता रहा है, जितनी स्पीड से चल रहा है, वो सेम रहेगा जो बोर्ड्स पे लगा हुआ रहता है। और चेंज भी होता रहता है, जैसे बोर्ड आता है कोई तो वो चेंज हो जाता है उसके अकॉर्डिंग। तो ये चीज़ ना अमेरिका में देखी ना कोई और कंट्री में, तो बहुत हेल्प हो जाती है कितनी स्पीड से चलना है। कोई गांव आ रहा है तो स्पीड एकदम से स्लो करनी होती है तो वो उसमें आ जाता है, अपडेट हो जाता है बोर्ड देख के। तो ये चीज़ बहुत सही है। अब जैसे 60 का आ रहा है और यहाँ पे भी अपडेट हो जाएगा, ये अपडेट हो गया। वो जैसे 80 का आ रहा है आगे, अब ये 80 का आ रहा है, इसमें भी अपडेट हो जाएगा, ये 80 का अपडेट हो गया। So cool. ये ऐसा लग रहा है बस अब बॉर्डर आने वाला है इटली का, वो वाला फील आना चालू हो गया। बीच में Dolomites वाले पहाड़ भी थोड़े से दिखे थे, वीडियो में रिकॉर्ड नहीं कर पाया, अब आते तो दिखाता हूँ मैं। वो सामने आ रहा है बॉर्डर, कभी भी आ सकता है अब इटली का। यही है इटली का बॉर्डर, कैसा बॉर्डर है इनका।
Continue on E66 for 12 kilometers.
और यहाँ से सिर्फ 30 किलोमीटर में चालू हो जाएगा Dolomites, जहाँ पे मैं जा रहा हूँ। हवा हवा हवा, इटली में स्वागत है, कंट्री नंबर 4। कैसा बॉर्डर था पुष्कू सा, वो दो हट बन रही है उसके बीच में बॉर्डर है। इधर से इटली चालू है, दूसरे से रेस्टोरेंट है। और यहाँ कौन सी कार है, फरारी फरारी खड़ी है लाइन से। वो फरारी नहीं, कैमरे, पॉश, 3 पॉश तो इधर और 3 इधर। इटली में स्वागत है, 3 नहीं 2 और 8 और 9, all black colour. I'll have one margherita pizza and small.
Jawohl. Margarita, small. Okay.
Can you put some olives in it? Some olives.
Olive and olive.
Yeah, some olives. Yeah.
Jawohl. Take away oder here?
Eating it here.
Here oder take away?
Eating here.
Eating here, ja bitte.
Yes. Italy में आए पिज़्ज़ा नहीं खाया तो क्या इटली आया। और मैं तो जैसे एंटर ही किया है, बॉर्डर से 50 मीटर ही आ गया हूँ और पिज़्ज़ा खाने का टाइम है। आज सुबह से कुछ खाया नहीं। Let's have this pizza.
पिज़्ज़ा खा लिया है, रेस्टोरेंट पीछे है और साइड में ये स्ट्रीम बह रही है, मज़ेदार। और मुझे लग रहा है एक बार बॉर्डर आपको फिर से दिखा तो आप मानोगे नहीं कि कैसा ऐसा भी कोई बॉर्डर हो सकता है क्या। मैं भी नहीं मान रहा एक्चुअली। बॉर्डर देखते हैं इनका, इटली और AUSTRIA का। ये AUSTRIA लिखा हुआ है इधर और लेफ्ट साइड में इटली लिखा हुआ है, तो उधर AUSTRIA है और ये इटली है। ऐसे बॉर्डर होता है। मतलब अगर दुनिया, पूरी दुनिया ऐसी हो तो कितना मज़ा है घूमने में, कहीं भी घुस जाओ। वैसे ये मेरी फोर्थ कंट्री चालू हो गई है अब, इटली घूमते हैं। मेरी डेस्टिनेशन यहाँ से 30 मिनट ही दूर है और एक Lake है मज़ेदार, वो है डेस्टिनेशन। पहुँच के नाम बताता हूँ, मुझे भी देखना पड़ेगा नाम क्या है। एक ये पता नहीं क्या ढुल रहा है इसमें दूध इनसे, मेरे समझ में नहीं आ रहा। इसमें हाथ लगाए तो पानी जैसा ही है, कुछ डीजल वीजल तो नहीं है, ये देखा मैंने, लेकिन पता नहीं कहाँ से गिर रहा है। जब भी बात करो तो कुछ किसी को पता हो तो बताओ भाई, गड़बड़ नहीं हो जाए। इटली में रेट की बात करें तो लगभग AUSTRIA जितनी है, 1.94, तो सबसे सस्ता तो वही मिला था। हाँ, स्लोवेनिया में इतना सस्ता तो कहीं नहीं मिलने वाला। और ये Dolomites की पहाड़ी यहीं से चालू होती है, लिखा भी हुआ है जगह जगह। और एक केबल कार भी है जो ऊपर जा रही है यहाँ पे। बादल इसलिए ज़्यादा दिख नहीं रहा, लेकिन ये पहाड़ियाँ बहुत मस्त है।
At the roundabout, take the second exit.
अभी मेरी डेस्टिनेशन थोड़ी सी दूर है यहाँ से, लेकिन एक छोटा सा Lake दिखा तो मुझे लगा why not stopping here. Dolomite से घिरा हुआ एरिया, जगह जगह बोर्ड आ रहे हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट, तो डोलोमाइट जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में से आती है। इटली में शायद सबसे दुनिया में सबसे ज़्यादा वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्यूमेंट्स है, सेकंड में स्पेन है। और <clears throat> ये ड्यूरेंसी करके Lake है। पानी अभी तक तो एमरल्ड पानी दिख रहा था Lake bled में और दूसरों में, यहाँ का पानी अलग है, शायद सैंडस्टोन का पानी आता है इसलिए थोड़ा उस कलर का है। पूरे डोलोमाइट सैंडस्टोन से बने हुए हैं, बहुत मस्त है। और अभी मैं और अंदर जा रहा हूँ, वो वाला Lake का अलग ही सीन है उसका। निकलता हूँ, खैर थोड़ा शाम वहीं पे बितानी है तो।
Turn left onto Via Guide Alpine, then your destination will be on the left.